जय हिंद साथियों, कैसे हो? आज हम स्टार्ट करने वाले हैं नवोदय प्रवेश परीक्षा 2023 में जो एग्जाम होने वाला है उन्हीं को ध्यान में रखते हुए कक्षा नाइन्थ का विज्ञान है। इसमें मैंने तीन चैप्टर को मिलाकर जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न बने हुए हैं या जो पिछले वर्ष में आए हुए हैं उन्हीं को मैंने शामिल किया है। चैप्टर का क्या नाम है? पौधे एवं जंतु का संरक्षण, और दूसरा चैप्टर है पादपों एवं जंतु का में प्रजनन, प्रदूषण जिसमें वायु एवं जल। इन तीनों चैप्टर से जो भी महत्वपूर्ण एमसीक्यू बने हैं और जो पिछले वर्ष में आए हुए हैं उन्हीं को मैंने शामिल किया है। अगर आप लोगों ने पूरे चैप्टर का, science का पूरा चैप्टर का वीडियो पाना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से आप लोग पूरे चैप्टर को देख सकते हैं science के महत्वपूर्ण एमसीक्यू, या चैनल को सब्सक्राइब करके आप पूरे लेसन का एमसीक्यू देख सकते हैं। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर एक से। क्वेश्चन नंबर एक में देखिए, और आप लोग बताने की कोशिश भी करिए। यहाँ पर देखिए, वनों द्वारा निम्न में से कौन सी प्रक्रिया की रोकथाम होती है? बताइए, वनों द्वारा कौन सी प्रक्रिया की रोकथाम होती है? बाढ़, भूमि अपरदन, स्थलीय जल का स्तर, ये सभी। तो ये सभी यानी कि इसमें क्या होता है? बाढ़ का, का रोकथाम होता है, भूमि अपरदन का वनों द्वारा होता है, स्थलीय जल स्तर द्वारा, इन तीनों से जो होता है वनों वनों द्वारा भूमि प्रक्रिया क्या होती है? रोकथाम होती है। चलिए आगे देखते हैं आगे का क्वेश्चन क्या है। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर दो में, यहाँ पर देखिए निम्न में से कौन सा प्राकृतिक आपदा, यहाँ पर टाइप गलत हो गया है, नहीं है, मतलब कौन सा है तो बताइए। चक्रवात भी है, आंधी तूफान भी है, अतिवृष्टि, यानी कि ये सभी जो है प्राकृतिक आपदा हैं। चलिए आगे देखते हैं आगे का क्वेश्चन। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर तीन में, अगर आप लोगों को उत्तर आ रहा हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बताते रहिए। निम्न में से कौन सा जंतु उत्पाद है? ये कौन सा जो है जंतु उत्पाद है? ये तो गोंद जो है पौधे द्वारा होता है, काजू भी पौधे द्वारा होता है, रबड़ भी पौधे द्वारा होता है, जो शहद है ये जंतु द्वारा होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा इस क्वेश्चन का। चलिए आगे देखते हैं आगे का क्वेश्चन क्या है। यहाँ पर देखिए दुधवा राष्ट्रीय उद्यान उपस्थित है, बताइए कहाँ पर उपस्थित है? उड़ीसा में, गुजरात में, उत्तर प्रदेश में, हिमाचल प्रदेश में। तो उत्तर प्रदेश में जो है दुधवा राष्ट्रीय उद्यान उपस्थित है। चलिए आगे देखते हैं आगे का क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर पाँच में देखिए यहाँ पर निम्न में से कौन सा भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान होता है? कौन सा जो है भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान है? कान्हा राष्ट्रीय उद्यान, पेरियार राष्ट्रीय उद्यान, जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान, बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान। तो जिम कॉर्बेट जो राष्ट्रीय उद्यान है यह है भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान। चलिए आगे देखते हैं आगे का क्वेश्चन। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर छः में, निम्न में से कौन सी चिड़िया उत्वासी चिड़िया होता है? कौन सी चिड़िया जो है उत्वासी चिड़िया है? साइबेरियन क्रेन, तोता, काइट, स्वान, बताइए कौन सा है? तो साइबेरियन क्रेन जो है ये कैसा है? ये उत्वासी चिड़िया है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा इस क्वेश्चन का। चलिए आगे देखते हैं आगे का क्वेश्चन क्या है।
यहाँ पर देखिए, वन्य जीवन प्रतिदिन कम होने का मुख्य कारण बताइए। जो वन्य जीवन का प्रतिदिन जो है कम होने का मुख्य कारण क्या है? शिकार है, वनोन्मूलन है, प्राकृतिक आवास का नष्ट होना, उपरोक्त में से कोई बताइए क्या है जिससे वन्य जीवन प्रतिदिन कम होता जा रहा है। तो प्राकृतिक आवास का नष्ट होना, जैसे हम लोग जंगलों को काट कर अपना घर बनाते रहते हैं, इससे क्या होता है, वन्य जीव मर जाते हैं और कम होता रहता है वन्य जीव। इस यही मुख्य कारण है प्राकृतिक आवास का नष्ट होना। जंगल को हम लोग काट देंगे तो जंगली जानवर कहाँ पर रहेंगे, तो उनका आवास जो है नष्ट हो जाएगा, यानी कि प्राकृतिक आवास का नष्ट होना वन्य जीवन का प्रतिदिन मुख्य कारण है। जो मुख्य कारण है प्राकृतिक आवास का नष्ट होना। चलिए आगे देखते हैं, आगे का क्वेश्चन क्या है। निम्न में से कौन सा द्विलिंगी पुष्प है? बताइए कौन सा जो है द्विलिंगी पुष्प है? गुलाब, सरसों, गुड़हल, ये सभी। तो ये सभी जो है यानी कि गुलाब भी है द्विलिंगी पुष्प है, सरसों भी है और गुड़हल भी है। एक लिंगी आप लोग बताएंगे, आपके एग्जाम में पूछ सकता है एक लिंगी पुष्प कौन सा है, तो आप लोग क्या बताएंगे, एक लिंगी पुष्प। तो एक लिंगी पुष्प जो है हमारा पपीता हो गया, क्या पपीता, तरबूज जो हम लोग खाते हैं तरबूज को, तरबूज और खीरा, ये क्या है, ये द्विलिंगी पुष्प है। ये भी एग्जाम में पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक लिंगी पुष्प है, तो पपीता दिया रहेगा ऑप्शन में तो पपीता लगा देंगे, तरबूज दिया रहेगा तो तरबूज को आप लगा दीजिएगा, और खीरा दिया रहेगा तो आप लोग खीरे को लगा दीजिएगा। या पूछ सकता है इन, इनमें से कौन सा एक लिंगी पुष्प नहीं है, तो आप लोग ध्यानपूर्वक देखेंगे तो बता देंगे। चलिए आगे देखते हैं आगे का क्वेश्चन। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर नौ में दाब लगाना प्रकार का वर्धी प्रजनन पाया जाता है। दाब लगाना जो है वर्धी प्रजनन पाया जाता है, किसमें पाया जाता है? जेमरीन में पाया जाता है, जेमसिमिन में, गुलाब में, अमरूद में, इनमें से कोई नहीं किसमें पाया जाता है? तो गुलाब में तो नहीं पाया जाता है, अमरूद में भी नहीं पाया जाता है, तो यानी कि जैस्मीन जो दिया गया है यानी कि ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा इस क्वेश्चन का। इसमें वर्धी प्रजनन पाया जाता है दाब लगा करके। चलिए आगे देखते हैं आगे का क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन नंबर दस में यहाँ पर देखिए, किस पादप में जनन अंग है? बताइए किसमें जो है, किस पादप में जनन अंग है? वर्तिका, वर्तिकाग्र, अंडाशय, ये सभी किसमें है? तो ये सभी यानी कि पादप में जो वर्तिकाग्र भी है, वर्तिकाग्र भी है और अंडाशय, इन तीनों जो है पादप में जनन अंग है। पादप का जनन अंग है, वर्तिका भी है, वर्तिकाग्र, अंडाशय तीनों है जो ये पादप जनन अंग है। चलिए आगे देखते हैं आगे का क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर ग्यारह में देखिए यहाँ पर हाइड्रा में किस प्रकार का अलैंगिक जनन होता है? तो ये हाइड्रा में किस प्रकार का अलैंगिक जनन होता है? मुकुलन, पुनरुद्भवन, ये दोनों, विखंडन।
तो मुकुलन द्वारा क्या होता है? हाइड्रा का अलैंगिक जनन होता है, यानी कि अपना ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा इस क्वेश्चन का। चलिए आगे देखते हैं, आगे का क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन नंबर बारह में देखिए यहाँ पर, निषेचन के पश्चात जो संरचना बनती है वह है, बताइए निषेचन के पश्चात जो संरचना बनती है वह क्या है? भ्रूण है, अंडाशय, फीटस, युग्मज, क्या है? तो युग्मज है, यानी कि भ्रूण भी नहीं हो सकता, अंडाशय भी नहीं है, फीटस भी नहीं है, ये युग्मज जो दिया गया है ये है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा इस क्वेश्चन का। चलिए आगे देखते हैं, आगे का क्वेश्चन क्या है। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर तेरह में, प्याज में वर्धी जनन होता है, बताइए प्याज में जो होता है वर्धी जनन होता है किसके द्वारा होता है? कंद द्वारा होता है, बल्ब द्वारा होता है, बीज द्वारा होता है, परकंद द्वारा होता है, किसके द्वारा होता है? तो बल्ब द्वारा जो होता है प्याज में वर्धी जननांग जनन होता है, जो क्या होता है बल्ब द्वारा प्याज में होता है वर्धी जनन। चलिए आगे देखते हैं, आगे का क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन नंबर चौदह में यहाँ पर देखिए, बायोफिल्म में प्रजनन होता है, बताइए बायोफिल्म में प्रजनन होता है पत्तियों पर उपस्थित कलिकाओं द्वारा, तने पर उपस्थित कलिकाओं द्वारा, जड़ द्वारा, पुष्प द्वारा, किसके द्वारा होता है? तो पत्तियों पर उपस्थित कलिकाओं द्वारा जो है बायोफिल्म में प्रजनन होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा इस क्वेश्चन का। चलिए आगे देखते हैं, आगे का क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह में ये सभी जो क्वेश्चन है महत्वपूर्ण प्रश्न है जो पिछले साल आए हुए हैं या प्रीवियस में जो है आए हुए क्वेश्चन है सभी। अगर आप लोगों को क्लास समझ में आ रहा हो तो लाइक कर दीजिए तथा अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिए, क्योंकि उनको भी वीडियो देखना बहुत जरूरी होगा, वो भी एग्जाम अगर दे रहे हैं तो नवोदय प्रवेश परीक्षा कक्षा नाइन्थ का। देखिए यहाँ पर ताजमहल का संग का संगमरमर प्रभावित होता है, ताजमहल का जो है संगमरमर प्रभावित होता है, किससे प्रभावित होता है? सल्फर डाइऑक्साइड से, यानी कि एस ओ टू, ऑक्सीजन यानी कि O two, ozone O three, O three को क्या कहेंगे? ओजोन क्या कहेंगे। इनमें से कोई नहीं, किसके द्वारा जो होता है ताजमहल का रंग क्या होता है प्रभावित होता है? तो यानी कि S O two sulphur dioxide जो है ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा इस क्वेश्चन का। इसके द्वारा क्या होता है ताजमहल का संगमरमर प्रभावित हो, प्रभावित होता है, यानी कि संगमरमर का जो, जो रंग है सफ़ेद होता है और लेकिन पीलापन होता जा रहा है, किसके कारण? तो सल्फर डाइऑक्साइड यानी कि एस ओ टू के कारण। चलिए आगे देखते हैं आगे का क्वेश्चन। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर सोलह में, कौन से सन में भारत सरकार द्वारा, कौन से सन में जो है भारत सरकार द्वारा गंगा एक्शन प्लान लागू किया गया था? बताइए कि किस सन में गंगा एक्शन प्लान भारत सरकार द्वारा लागू किया गया था? उन्नीस सौ छियासी में, उन्नीस सौ पचासी, उन्नीस सौ चौरासी, उन्नीस सौ सतासी, किसमें?
तो उन्नीस सौ पचासी में जो हुआ था गंगा एक्शन प्लान भारत सरकार द्वारा लागू किया गया था, यानी कि ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा इस क्वेश्चन का। चलिए आगे देखते हैं आगे का क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन नंबर सत्रह में यहाँ पर देखिए, पीने योग्य जल वो जल है, बताइए पीने योग्य जल है जो कौन सा जल है? जल नदी से प्राप्त हो, जो ज, जो नदी से प्राप्त हो वो जल नहीं, जो झील से प्राप्त हो बताइए ये भी नहीं, जो झील से प्राप्त हो उसमें भी प्रदूषण हो रहता है। जो साफ हो यानी कि ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा इस क्वेश्चन का, जो साफ हो पीने योग्य वही जो जल है पीने योग्य जल होता है, जो, जो साफ हो होता है, इसमें कोई प्रकार के बैक्टीरिया वैक्टीरिया नहीं होते हैं। चलिए आगे देखते हैं आगे का क्वेश्चन। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर अट्ठारह में, निम्न में से कौन सा तत्व मानव में सबसे अधिक जल प्रदूषण पहुंचाता है? बताइए कौन सा जो है तत्व है मानव में सबसे अधिक जल प्रदूषण पहुंचाता है? बताइए आर्सेनिक है, मरकरी, मैग्नीशियम, कोबाल्ट, क्या है? तो मरकरी यानी कि ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा इस क्वेश्चन का। चलिए आगे देखते हैं आगे का क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उन्नीस में यहाँ पर देखिए, महानगरों में महानगरों में प्रदूषण का मुख्य कारण है, बताइए प्रदूषण का मुख्य कारण क्या है महानगरों में? जीवाश्म ईंधन का प्रज्वलन यानी कि जीवाश्म ईंधन को जलाना, जल के अनुप्रयोग, घरेलू उत्पादन, उपरोक्त में से कोई नहीं। बताइए क्या है महानगरों नगरों में प्रदूषण का मुख्य कारण? तो वहाँ पर क्या होता है जीवाश्म ईंधन यानी कि जीवाश्म ईंधन का प्रज्वलन, जीवाश्म जैसे पेट्रोल हो गया, डीजल हो गया, कोयला हो गया, ये सब कैसे हैं? ये सब जीवाश्म ईंधन है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा इस क्वेश्चन का। चलिए आगे देखते हैं आगे का क्वेश्चन। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर बीस में, निम्नलिखित में से प्राथमिक प्रदूषण बताइए जो कौन सा जो प्राथमिक प्रदूषण है? सल्फर डाइऑक्साइड यानी कि एस ओ टू, आपके एग्जाम में एस ओ टू ऐसे लिख देगा तो आप लोग नहीं जान पाएंगे कि सल्फर डाइऑक्साइड है, तो आप लोग जान लीजिए ओजोन का क्या होता है ओ थ्री, ओ थ्री को क्या कहेंगे? ओजोन कहेंगे। हाइड्रोकार्बन गैस, सल्फ्यूरिक अम्ल, बताइए सल्फ्यूरिक अम्ल कौन सा है? एच टू एस ओ फोर। तो बताइए इनमें कौन सा जो है प्राथमिक प्रदूषण है? तो सल्फर डाइऑक्साइड यानी कि एस ओ टू जो है प्राथमिक प्रदूषण है। तो आशा है आप लोगों को पूरा क्लास समझ में आया होगा। तो अगर आप लोग चैप्टर वाइज पूरा पढ़ना चाहते हैं एमसीक्यू, तो मैंने पूरा आज संपूर्ण चैप्टर का एमसीक्यू करा दिया है।